नमस्कार, आप सभी का डीजी स्कूल में स्वागत है। आज हम लोग संस्कृत व्याकरण पढ़ेंगे। संस्कृत व्याकरण में हम लोग पिछले वीडियो में उपसर्ग पढ़े थे, तो आज हम लोग प्रत्यय पढ़ेंगे। और यह व्याकरण जो है किसी क्लास का, पर्टिकुलर क्लास का नहीं होता है। जैसे हम लोग छठा क्लास में भी हम लोग प्रत्यय जानेंगे, सातवां में भी जानेंगे, आठवां में भी जानेंगे, नौवां में भी जानेंगे, दसवां में भी जानेंगे। इस तरह से हम लोग किसी भी क्लास का हो, प्रत्यय तो प्रत्यय ही है और उसके बारे में हम लोग यहाँ पे आज जानते हैं। जैसे लिखा हुआ है धातुनाम शब्दानाम, धातुनाम शब्दानाम वा अंते प्रत्यया युज्यन्ते। कहता है कि जो धातु नाम मतलब कोई भी जो धातु या क्रिया होगा, वैसे शब्दों के अंत में हम लोग प्रत्यय का प्रयोग करते हैं। किसी शब्द के अंत में जुड़ने वाले शब्दांश को हम लोग प्रत्यय कहते हैं। हम लोग पिछले वीडियो में देखे थे कि जो शब्द के शुरू में लगता है उसको हम लोग बोलते हैं उपसर्ग, और शब्द के अंत में लगेगा उसको हम लोग बोलेंगे प्रत्यय। क्लियर है? तो प्रत्यय यहाँ पे हम दो प्रकार का लिखे हैं, एक कृत प्रत्यय और दूसरा तद्धित प्रत्यय। तो कृत प्रत्यय किसको कहते हैं? वैसा प्रत्यय जो किसी धातु या क्रिया के अंत में लगे, धातु या क्रिया के अंत में लगता है उसको हम लोग कृत प्रत्यय कहते हैं। और उनसे जो बनने वाले जो शब्द हैं उसको हम लोग बोलते हैं कृदंत। ठीक है, कृत, कृत प्रत्यय किसमें लगेगा? धातु या क्रिया के अंत में लगेगा, और उससे जो शब्द बनेगा उसको हम लोग बोलेंगे कृदंत। क्लियर है? अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो कृत प्रत्यय का जो कुछ कुछ प्रकार है जो इंपॉर्टेंट है, हम लोग उसको यहां पर देखते हैं। जैसे हम लिखे हैं अक्त, तो अक्त जो है वो तह, इसका उच्चारण होता है तह। तो हम लोग यहां पर एक बात देख लें, ये तह भी है, ता भी है और तम भी है। तह जो है वो पुल्लिंग है, ये स्त्रीलिंग है और ये नपुंसकलिंग है। ठीक है, तो यदि हम भू जोड़ कत लिखते हैं, भू जोड़ अक्त तो वो भूतः, भू जोड़ अक्त तो भूतः, पठ जोड़ अक्त पठितः। ठीक है, या हम लोग भू जोड़ अक्त भूतम, पठ जोड़ अक्त पठितम भी लिख सकते हैं, दोनों चलेगा मेरा। इसलिए कि हम लोग यहां पर देखें हैं तह ता तम, मतलब तह भी लगा, हम भूता लिखते तब भी होता और भूतम लिखते तब भी होता। ठीक है, अब हम लोग देखते हैं अक्तवा प्रत्यय। तो अक्तवा प्रत्यय जिसमें लगेगा तो उस शब्द के अंत में क साइलेंट रहेगा, त्वा उच्चारण होगा। इसको हम लोग ध्यान दीजिएगा, शब्द के अंत में त्वा उच्चारण होगा। जैसे खाद जोड़ अक्तवा, तो क्या पढ़ेंगे हम लोग? खादित्वा। ठीक है, इसके बाद हम लोग श्रु जोड़ अक्तवा पढ़ेंगे तो श्रुत्वा। तो हम लोग यहां पर देख रहे हैं अक्तवा प्रत्यय जो है उसका उच्चारण लास्ट में त्वा होता है। और तब्यत जिसमें शब्द के अंत में लगेगा, जिस धातु या क्रिया के अंत में लगेगा, तो अब धातु और क्रिया ये तो हम लोग ऑलरेडी जानते हैं, जैसे पठ, लिख, गम, ये धातु है और ये क्रिया भी कहलाता है। हम यहाँ पे लिखे हैं भू, खाद, पठ, ये सारा का सारा धातु और क्रिया है। तो तबियत जब इसमें लगा रहेगा तो उसके अंत में तब्य का उच्चारण होगा। जैसे ये इसको पठ जोड़ तब्यत पठितव्य भी होगा और पठितव्यम भी होगा। गम जोड़ तब्यत गंतव्यम भी होगा और गंतव्य भी होगा। सत्री प्रत्यय है सत्री, इसका जब उच्चारण होगा लास्ट में तो अत या अन उच्चारण होगा। जैसे हम लोग यहां पर एग्जाम्पल लिए हैं हंस जोड़ सत्री, ये हंस धातु है और सत्री प्रत्यय है। जब ये लगा तो ये उसका उच्चारण हो गया हसत, तो अत लग गया। पठ जोड़ सत्री तो ये हो गया पठन। क्लियर है, यहाँ पे अन का उच्चारण हुआ। तो हम लोग इसको ध्यान रखेंगे, जब हसत होगा पठन होगा तो इसमें लिखेंगे हम लोग कि सत्री प्रत्यय लगा हुआ है। तुमुन, तो तुमुन में क्या है कि तुम प्र, तुम उच्चारण होगा। तुमुन प्रत्यय जिस भी धातु के रूप, धातु रूप में लगेगा, धातु में लगेगा, उसका उच्चारण होगा लास्ट में तुम। जैसे हम लोग यहां पर लिए हैं पठ जोड़ तुमुन तो पठितुम, ठीक है। गम जोड़ तुमुन तो गंतुम, श्रु जोड़ तुमुन श्रोतुम, श्रु जोड़ तुमुन श्रोतुम, ठीक है। इसके बाद हम लोग देखते हैं अगला जो प्रत्यय है मेरा अनियर। तो इसमें ये जिसमें भी, जिस भी धातु के अंत में लगेगा उसका उच्चारण होगा निय, ठीक है। जैसे हम लोग लिखे हैं गम जोड़ अनियर तो गमनीय या गमनीयम, वो वही जो हम अभी बताए थे ना, स्त्रीलिंग पुल्लिंग और नपुंसकलिंग, तो ये नपुंसकलिंग है। पठ जोड़ अनियर पठनीय या पठनीयम, दोनों होगा। लिख जोड़ अनियर लेखनीय या लेखनीयम। सानच प्रत्यय है, इसका उच्चारण जिसमें ये प्रत्यय लगेगा उसमें लास्ट में शब्द के अंत में मानह का उच्चारण होगा। जैसे पठ जोड़ सानच तो पठमाना या पठमानम। विद्य जोड़ सानच विद्यमाना या विद्यमानम। पच जोड़ सानच पचमाना या पचमानम, ठीक है।
ल्यूट, जिस ल्यूट प्रत्यय है, ल्यूट प्रत्यय जिसमें भी लगेगा तो उसका लास्ट में उसमें नम लग जाएगा। जैसे गम जोड़ ल्यूट गमनम, भू जोड़ ल्यूट भवनम, धाव जोड़ ल्यूट धावनम, ठीक है। इसी तरह से अक्तिन प्रत्यय, इसको पढ़ते हैं अक्तिन प्रत्यय, जिसमें लगेगा उसमें लास्ट में उच्चारण में तिह का उच्चारण होगा। गम जोड़ अक्तिन तो गति, क्री जोड़ अक्तिन कृति। इसके बाद है अक्तुबतु। अक्तुबतु प्रत्यय में अक्तुबतु प्रत्यय जिस भी धातु में लगेगा उसके लास्ट में वान का उच्चारण होगा, ठीक है। पठ, पठ जोड़ अक्तुबतु तो क्या हो गया? पठितवान। हंस जोड़ अक्तुबतु हसितवान, ठीक है। तो हम लोग वो जानेंगे कि जिसमें शब्द के अंत में यदि वान लगा हुआ है तो वो उसमें अक्तुबतु प्रत्यय होगा। तो धातु प्लस अक्तुबतु बराबर धातु में वान जुड़ जाएगा। इसी तरह से ल्यप प्रत्यय, ल्यप प्रत्यय जिसमें लगेगा तो इसमें हम लोग देखेंगे इसमें दो चीज लगेगा, एक तो उपसर्ग लगेगा और लास्ट में य का उच्चारण होगा। जैसे हम लोग देखते हैं उप, ये उपसर्ग है, क्री ये धातु है, तो उपसर्ग प्लस धातु प्लस ल्यप, ठीक है। तो उप यहाँ पे उपसर्ग है, तो उप प्लस क्री प्लस ल्यप उपकृत्य, तो य का लास्ट में उच्चारण हो रहा है। फिर आ जोड़ गम जोड़ ल्यप, तो गम हो गया धातु, ल्यप हो गया प्रत्यय और ये हो गया उपसर्ग आ, तो आगत्य। घई जोड़ घई जिस प्रत्यय जिस भी धातु में लगेगा तो उस शब्द प्लस उसमें विसर्ग का चिन्ह लग जाएगा। जैसे हम लोग देखेंगे पठ जोड़ घई पाठ, लिख जोड़ घई लेख, ठीक है। तो ये लिख या पठ ये धातु था, इसमें घई प्रत्यय लगा तो पाठ लेख ये बन गया। अब हम लोग दूसरा देखते हैं तद्धित प्रत्यय किसको कहते हैं। संज्ञा या सर्वनाम के अंत में आने वाले प्रत्यय को तद्धित प्रत्यय कहते हैं। वो हम लोग देखे थे कृदंत में कि वो धातु के अंत में लगा था, यहाँ पर संज्ञा या सर्वनाम के अंत में लगेगा तो उसको हम लोग तद्धित प्रत्यय कहेंगे और उससे जो बनेगा शब्द उसको बोलेंगे तद्धितांत, ठीक है। हम यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल लिया मतुप, तो इसमें जिसमें शब्द के अंत में वान या मान लगा रहेगा, जैसे गुण प्लस मतुप गुणवान, तरप तरह, इसका उच्चारण होगा तरह, दीर्घ जोड़ तरप दीर्घ तरह, तरम जोड़ तरम जिसमें लगेगा उसमें हम लोग उच्चारण करेंगे तम, महा जोड़ तरम महत्तम, ठीक है। तो यहां हम लोग इसको भी देख लिए और बाकी जो है शेष उसको हम लोग अगले वीडियो में देखेंगे। यदि आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।